नमस्कार दोस्तों, पहली बार नेटो कंट्रीज के बीच में आपको दरारें देखने को मिल रही होंगी, मतभेद जिसको कहा जाता है, स्पेशली यूएस और Poland के बीच में। दो तीन दिन से आप खबर सुन रहे होंगे कि Poland यहां पर कोई फाइटर जेट देने वाला है Ukraine को, लेकिन उसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही है। यूएस यहां पर कह रहा है कि ठीक है दे दो, लेकिन फिर Poland कह रहा है कि हम डायरेक्टली नहीं देंगे। तो देखो यहां पर हुआ क्या है कि सबसे पहले खबर यह आ रही थी कि जो Poland है वो यहां पर फाइटर जेट दे सकता है Ukraine को, ठीक है। तो अब जाहिर सी बात है Poland नेटो कंट्रीज का अलाई है, तो यहां पर डर ये लग रहा था कि अगर Poland यहां पर फाइटर जेट देगा Ukraine को तो क्या Russia इसको वॉर की तरह समझेगा, क्या Russia Poland पर भी अटैक कर देगा। तो यहां पर जो यूएस है उसने ग्रीन लाइट दे दिया। आप ये न्यूज देख सकते हो, NATO members have green light to send fighter jets to Ukraine. US ने कहा कि ठीक है Poland, अगर आपको फाइटर जेट देना है तो आप दे दो। लेकिन अब यहां पर Poland का बयान आया कि नहीं, हम यहां पर डायरेक्टली फाइटर जेट नहीं देंगे, हम चाहते हैं कि हमारे पास जो फाइटर जेट्स हैं वो पहले यूएस को दे दें और यूएस उस फाइटर जेट को Ukraine को प्रोवाइड कर दे। अब जैसे ही ये खबर आई, यहां पर जो यूएस है उसने Poland के इस ऑफर को रिजेक्ट कर दिया। ये आप देख पाओगे, rift emerges among NATO allies as US rejects Poland's offer on jets for Ukraine. तो ये जो पूरी कहानी है वो मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करूंगा। यहां पर हम हर एक पहलू को देखेंगे कि क्या ये जो फाइटर जेट है वो क्यों दिया जा रहा है, Ukraine को क्या इससे कोई फायदा होगा, Russia किस तरह से चीजों को ले सकता है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप कोई भी कोर्स परचेज करते हैं studyiq पर, चाहे यूपीएससी, जुडिशरी, बैंकिंग, कुछ भी हो, simply use this code Ankit thirty three. अब आपको पता है स्टॉक मार्केट के ऊपर भी कोर्स आ चुका है। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं वो आपको मिल जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम यहां पर देखेंगे अभी एग्जैक्टली हुआ क्या है। जैसा मैंने बताया यहां पर कि Poland के द्वारा एक ऑफर दिया गया यूएस को। कल जो है Poland ने ऑफर दिया यूएस को कि हमारे पास जो MIG29 है, जो सोवियत एरा के फाइटर जेट्स Poland के पास हैं, वो हम क्या करेंगे, यूएस को देंगे। अब देखो यूएस को नहीं, मतलब कि ये Poland आप देख रहे हो, Poland क्या करेगा कि जर्मनी के अंदर एक यूएस का एयरबेस है जिसका नाम है रैमस्टीन एयरबेस। ये आप राइट साइड में देख पाओगे, यहां पर आपको देखने को मिलेगा। और यहां पर भी अगर मैं आपको बताऊं तो ये रहा, ठीक है। तो रैमस्टीन एयरबेस ये बेसिकली यूएस का एयरबेस है जर्मनी के अंदर, मतलब नेटो अलाइंस का एयरबेस है आप कह सकते हो। तो Poland ने कहा कि हमारे पास जो MIG29 है वो हम इस एयरबेस पर भेज देते हैं जो कि यूएस का है, फिर यूएस जो है उस फाइटर जेट को फाइनली Ukraine को दे दे, ऐसा Poland का ऑफर था। लेकिन कल ही जैसे ये खबर आई उसके बाद यहां पर जो यूएस था वो बहुत ज्यादा सरप्राइज हो गया, उसको समझ नहीं आ रहा था कि ये Poland ने ऐसे कैसे बोल दिया। क्योंकि आप जस्ट इमेजिन करके देखिए कि कल के डेट में अगर यूएस डायरेक्टली ये फाइटर जेट Ukraine को देगा तो यहां पर Russia किस तरह से उस चीजों को लेगा। तो Russia तो मानेगा इस चीज को कि यूएस भी वॉर के अंदर कूद रहा है, जो भी कुछ है यहां पर यूएस सरप्राइज हो गया और तुरंत उसने इस ऑफर को जो है रिजेक्ट कर दिया। ये आप देख पाओगे जो जॉन किर्बी हैं स्पोक्स पर्सन व्हाइट हाउस के, उनके द्वारा यहां पर बताया गया है कि ये जो ऑफर है Poland का ये हमें थोड़ा सा अभी समझ नहीं आ रहा है। जो भी हमारी कंसल्टेशन है, बातचीत है, वो हम Poland और नेटो अलाइज के साथ करते रहेंगे, क्योंकि इस ऑफर से जो लॉजिस्टिकल चैलेंजेस हैं वो अभी भी बने हुए हैं। तो ये ये जो ऑफर है Poland का, ये कोई सोल्यूशन नहीं लेकर आता है, ऐसा यूएस का यहां पर कहना था। तो चलिए और थोड़ा डिटेल से समझते हैं, इसकी बारीकी को जानेंगे और पहले समझेंगे कि why Ukraine needs Poland jet, मतलब कि Ukraine को क्यों जरूरत है। देखो, जब से Russia ने इन्वेजन स्टार्ट किया है Ukraine में, तो वहां पर Ukraine की जो आर्मी है, जो लोग हैं, उन्होंने काफी हद तक रेसिस्ट किया है ग्राउंड पर, एयर पर, जैसा भी आप कहिए। लेकिन यूक्रेनियन अथॉरिटीज लगातार डिमांड कर रहे थे नेटो और यूएस यूएस से कि आप हमें ज्यादा से ज्यादा वेपन्स और इक्विपमेंट यहां पर प्रोवाइड करिए। अब अगर आप Ukraine के पायलट्स को देखोगे ना, तो कोई बहुत ज्यादा वो ट्रेंड नहीं है, उनको उतना ज्यादा पता नहीं है, थोड़ा बहुत वो सीखे हैं कुछ समय से, और सोवियत जो जो जेट्स हैं उन्हीं के बारे में वो थोड़ा बहुत जानते हैं चलाना। अगर सपोज कल के डेट में यूएस अपना एफ सिक्सटीन भी अगर दे देता है Ukraine को, तो उससे कोई ज्यादा फायदा नहीं होगा, क्योंकि क्योंकि Ukraine के पायलट्स को पता ही नहीं है उसको उड़ाना कैसे है। तो थोड़ा बहुत जो जानकारी है वो MIG29 वगैरह ही वो वो फ्लाई कर सकते हैं। तो यहां पर जरूरत किसकी है सप्लाई करना, MIG29। तो इसमें यहां पर अब रोल आता है Poland का। Poland ने यहां पर यह कहा कि हमारे पास जो MIG29 फाइटर जेट्स हैं, जो कि बनाया गया था 1970s में पहली बार, और आपको पता ही है कि कई सारे और भी, जैसे बुल्गारिया हो गया, स्लोवाकिया हो गया, ये आप देख रहे हो स्लोवाकिया, यहाँ पर बुल्गारिया, इनके पास भी फाइटर जेट्स देखने को मिलेगा। साथ ही साथ भारत के पास भी आपको पता है। तो ये जो ये जो कंट्रीज हैं, ये जो Poland है, वो यहां पर कह रहा था कि हम पहले जर्मनी के अंदर भेजेंगे, फिर जर्मनी यहां पर दे सकता है। तो एक तरह से Ukraine को कुछ मदद हो जाएगी। और Poland ने यह भी कहा कि ये भी जो कंट्रीज हैं जिनके पास, जैसे बुल्गारिया और स्लोवाकिया हो गया, उनको भी इसके अंदर शामिल होना चाहिए, उनको भी अपना जो MIG29 है वो Ukraine को दे देना चाहिए। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये जो फाइटर जेट अगर मान लो Ukraine को मिल भी जाता है, तो क्या Ukraine इससे कुछ कर भी पाएगा, मतलब क्या वो Russia जैसी बड़ी ताकत से लड़ पाएगा? क्योंकि अगर आप देखोगे ना, तो यहां पर अगर ये होता है, मतलब पहला तो क्वेश्चन ये है कि अगर ये होता है कि अल्टीमेटली Poland का फाइटर जेट Ukraine पे आता है, चाहे जैसे भी आए, चाहे जर्मनी के माध्यम से आए, रोमानिया के माध्यम से आए, जैसे भी जाए, तो ये साफ एक तो सिग्नल ये होगा कि ये जो कंट्रीज हैं, Russia ये कह सकता है कि ये जो कंट्रीज हैं वो Ukraine में अपनी सप्लाई कर रहे हैं मिलिट्री। क्योंकि अभी क्या होता है ना, ग्राउंड ग्राउंड के माध्यम से जो भी छोटे मोटे आपके दिए जाते हैं इक्विपमेंट्स, तो उसमें उतना पता नहीं चल पाता है। नेटो कह सकता है कि ठीक है हम यहाँ पर नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, मना कर सकता है, लेकिन फाइटर जेट तो काफी बड़ा होता है, तो वो साफ दिख जाएगा कि यहाँ पर आप Ukraine को मदद कर रहे हो, मतलब कि Russia कह सकता है कि ये तो हमारे ऊपर अटैक है, फिर Russia यहाँ पर Poland के ऊपर अटैक कर सकता है, अलग अलग देशों के ऊपर अटैक कर सकता है। लेकिन अगर Ukraine को ये जेट मिल भी जाता है तो भी ज्यादातर लोगों का कहना है कि ये कोई बहुत बड़ा गेम चेंजर नहीं होगा, क्योंकि Russia के पास आज के डेट में बहुत ही सोफिस्टिकेटेड जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के एयरक्राफ्ट हैं वो हैं। Russia कभी भी चाहे तो Ukraine को पूरी तरह से खत्म भी कर सकता है। इनफैक्ट बताया जाता है कि सरफेस टू एयर मिसाइल्स अगर Russia मतलब अपने विद इन Russia से भी फायर करेगा तो पूरा Ukraine जो है वो यहां पर खत्म हो सकता है।
और इसकी वजह से जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि फाइटर जेट्स के बजाय वो आइटम्स, वो आर्म्स एंड एमुनिशंस प्रोवाइड करने चाहिए Ukraine को, जो कि वो इफेक्टिवली उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे एंटी एयरक्राफ्ट स्टिंगर हो गया, एंटी टैंक जेवलिन मिसाइल्स हो गए, वो Ukraine को प्रोवाइड करनी चाहिए, तब कहीं ना कहीं वो Russia से थोड़ा बहुत फाइट कर पाएंगे। और इनफैक्ट ऐसा नहीं है कि Poland जो अपना फाइटर जेट देगा तो क्या ऐसे ही Poland क्या सिंपली ऐसे ही दे देगा। देखो ये स्वैप ऑफर टाइप का है। वॉर्सो मतलब Poland की जो कैपिटल है वॉर्सो, उनका ये कहना था कि अगर हम MIG29 देते हैं तो इसके बदले में हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जो अमेरिका के पास F-16 है इस समय जो चल रहा है वो हमें प्रोवाइड करें। और कल ही अगर आप देखोगे ना, जो Poland के फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने यहां पर बयान दिया था कि हम अपना फाइटर जेट जर्मनी में भेज देंगे, मैंने आपको जो बताया रैमस्टीन एयर बेस जो है, और उसके बजाय हमें जरूरत है United states के एयरक्राफ्ट की, क्योंकि अल्टीमेटली क्वेश्चन ये भी आएगा कि Poland अपना फाइटर जेट देगा तो कहीं ना कहीं उसकी भी तो जो सेना है वो थोड़ा वीक हो जाएगी, तो वो वीक ना हो इसलिए यहां पर Poland कह रहा है कि ये एक प्रकार का स्वैप ऑफर है। लेकिन ये जैसे ही ऑफर आया, इसको लेकर यूएस का रिएक्शन अगर आप देखो, यूएस को तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था। यूएस के जो ऑफिशियल्स वगैरह हैं उनसे जब क्वेश्चन पूछा गया इसके बारे में, Poland का ही जो ऑफर है, वो ज्यादातर लोगों का कहना था कि हमें तो शायद इसके बारे में पता नहीं, ये ऐसा कुछ आया है, क्योंकि अभी एंटनी ब्लिंकन अगर आप देखोगे ना, जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, वो Poland गए हुए थे, तो ऑफिशियल्स का कहना है कि जब वो Poland में थे तो इस तरह का कोई बात हुआ ही नहीं है इस चीज को लेकर। तो बेसिकली आप कह सकते हो कि जो यूएस है ना, वो एक प्रकार से ये Poland के ऑफर को दूर रखना चाह रहा है, मतलब वो दिखा भी नहीं रहा है कि ये ऑफर किसी प्रकार से आया है। और आप एक प्रकार से ये कह सकते हो ना कि हर एक देश अपना गेम प्ले करने की कोशिश कर रहा है, मतलब एक तरफ हर एक देश दिखाने की कोशिश कर रहा है कि हम Ukraine की मदद कर रहे हैं, और एक्चुअल में अगर आप देखोगे तो वो उतनी मदद हो नहीं पा रही है। Poland कह रहा है कि हम देने को तैयार हैं, लेकिन वो जर्मनी के मतलब यूएस के माध्यम से लेना चाहता है। यूएस कह रहा है कि नहीं, हम अपने हिसाब से डायरेक्टली कैसे दे सकते हैं। तो ये सब आपको पूरा गेम जो है वो देखने को मिल रहा होगा। और आखिरी में क्वेश्चन है कि Russia क्या रिटेलिएट कर सकेगा, कर सकता है अगर फाइटर? डेफिनेटली कर सकता है। देखिए यहां पर अगर Russia ने पहले ही कह दिया है अगर आप एयरफोर्स वगैरह जैसी चीजों का मदद करोगे Ukraine की तो हम अपने ऊपर इसको, इसको जो है मानेंगे वॉर और हम इसको अच्छे से रिटेलिएट करेंगे। और वाइल आप कह सकते हो कि जो यूएस है वो तो काफी दूर है, तो Russia डायरेक्टली यूएस के ऊपर अटैक नहीं करेगा, लेकिन नेटो जो कंट्रीज हैं, जो ये जो यूरोपियन देश हैं, उनको तो बहुत खतरा है ना कि अगर वो फाइटर जेट्स देते हैं तो Russia उनके ऊपर बहुत अच्छे से हमला कर सकता है। तो ये उनको काफी ज्यादा डर है और इसीलिए यूरोपियन यूनियन और जो नेटो हैं, ये जो कंट्रीज हैं, वो डायरेक्टली इसके अंदर इन्वॉल्व नहीं होना चाहते। ऑल्दो यहां पर एक और चर्चा ये चल रही है कि यूएस शायद हो सकता है Poland जैसे देशों का जो जो फाइटर जेट्स है उसको एक्सेप्ट कर ले, जर्मनी ले आए। मतलब यहां पर यह भी बात चल रही है कि उसको जर्मनी ले आए Poland का फाइटर जेट, और जर्मनी में जो यूएस एयरबेस है वहां पर उसको पेंटिंग, डेंटिंग पेंटिंग वगैरह करके उसको अलग थोड़ा सा बना दे। और वहां से बेसिकली ये भी कहा जा रहा है कि जो नॉन नेटो कंट्री है, जैसे कोसो, कोसोवा हो गया, ठीक है, वहां से कोसोवा यहां पर आपको देखने को मिलेगा नीचे सदर्न साइड में। ये जो छोटा सा है, ये सर्बिया के नीचे आप देखो छोटा सा कंट्री है, ये नॉन नेटो और नॉन यूरोपियन यूनियन, ना तो यूरोपियन यूनियन का पार्ट है ना तो नेटो का पार्ट है। यहां से यूएस एयरबेस से ये जो फाइटर जेट्स है फिर यहां पर आए और Ukraine के जो पायलट्स हैं वो कोसोवा जाकर उस प्लेन को जो है वो Ukraine लेकर आ जाएं। ये एक हो सकता है शायद रास्ता निकले। अब देखना होगा आगे होता है क्या होता है क्या नहीं होता है, बट डेफिनेटली ये पूरा जो जियो पॉलिटिक्स चल रहा है, हर एक देश अपने हिसाब से गेम को प्ले करने की कोशिश कर रहा है। एंड uh, देखते हैं क्या होगा आगे, बट आई होप कि ये वीडियो आपको पूरा अच्छे से टॉपिक समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, अभी हमने जर्मनी की बात की, जर्मनी की कैपिटल आपको पता है बर्लिन। क्या बता सकते हो कौन से रिवर पर यह सिचुएटेड है बर्लिन? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी exam की तैयारी कर रहे हैं, जैसा मैंने बताया आप अंकित 33 का इस्तेमाल करिए, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है मैक्सिमम डिस्काउंट। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.